आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, चलिए देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। The sum of two numbers is 161. If one of the number is 30% more than that of the other, then the numbers are, right? तो हमें बेसिकली बताना है, दो नंबर दिए हुए हैं, उनका सम 161 है और एक नंबर दूसरे का 30% है, है ना। तो हमें बताना है कि वो कौन से नंबर होंगे। चार ऑप्शन है, let us see which one is true. तो सबसे पहले हम लोग एक चीज़ अज्यूम कर लेते हैं, let the numbers be x and y, है ना। X और y को हम नंबर मान लेते हैं। तो दो चीज़ें हमें यहाँ गिवन है, पहला x plus y is equal to 161 और दूसरी कंडीशन यहाँ पे क्या दी हुई है, y is equal to 13 times x by 10 और 130% ऑफ x। 30% मोर है ना, तो 100 प्लस 30 होगा, तो 130% ऑफ x को 13x बाई 10 लिख सकते हैं, है ना। तो y की वैल्यू अब हमें पता है 13x बाई 10 है, तो ये दो कंस्ट्रेंट्स हमें मिल गए। अब चलिए इनका यूज़ करके सॉल्व करें। Y की वैल्यू 13x बाई 10 मैं यहाँ रख देता हूँ, देखते हैं क्या मिलता है। X plus 13x by 10 is equal to 161, है ना। This implies 23 by ten x is equal to 161 और x is equal to 23 and 161। इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो देखिए हमें मिल जाएगा 7, right. So x will be 70, है ना। तो यहाँ से x हमें क्या मिल गया, 70 मिल गया। तो ऑप्शन में देखिए यही ऑप्शन सही होगा, एक 70 यहाँ लिखा है, but let's for the function of solving solve कर लेते हैं। अब y क्या होगा, y बराबर था 13 इंटू सेवेंटी अपॉन 10 के, तो ये हो गया 13 into seven which is equal to कितना इक्वल होता है 91 के, है ना। तो इसका मतलब हमें क्या पता चला, option number 2, right, option number 2 is the correct option for this question, है ना। So I hope you guys understood, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।